Hi guys, welcome to question bank craft. आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए Republic day स्पेशल एक बहुत ही सुंदर सी माखन मटकी डेकोरेट करने वाले हैं। यहाँ पे देखिए मैंने ये छोटा सा मिट्टी का पॉट ले लिया है जिसे आज हम बहुत ही यूनिक तरीके से डेकोरेट करेंगे। एंड हाँ गाइज, हमारे बाकी दो और यूट्यूब चैनल्स हैं, Topz trending and easy day to day life, जिन पे हम बहुत ही इंटरेस्टिंग कंटेंट अपलोड करते हैं। मेरे बाकी चैनल्स के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे, ज़रूर से ज़रूर चेकआउट करिएगा। चलिए फिर इसे डेकोरेट करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने व्हाइट पेंट ले लिया है। यहाँ पे मैं अक्रेलिक कलर्स का यूज कर रही हूँ। ये देखिए, ये व्हाइट पेंट हमने लिया है और एक मोटे ब्रश की मदद से इसके ऊपर हम व्हाइट पेंट करेंगे। ये जो आज मैं आपके साथ मटकी का डेकोरेशन आइडिया शेयर कर रही हूँ, ये बहुत ही यूनिक है, बहुत ही इजी है करने में और आप भी अपने kanhaji के लिए इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। एंड मैं कोशिश करूँगी कि अभी मैं Republic day जैसे आ ही रहा है तो उसके लिए बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आऊँ। पहले मैंने कई वीडियो शेयर भी कर दिए हैं, लाइक kanhaji की ड्रेस, मुड्डा चेयर और भी बहुत कुछ। और आज हम kanhaji के लिए Republic day स्पेशल मटकी सजा रहे हैं। उन वीडियोस के भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, ज़रूर से ज़रूर चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं मोटे ब्रश का यूज़ कर रही हूँ ताकि हम इसे इजीली पेंट कर सकें और ये काफ़ी जल्दी हो जाए, ज़्यादा टाइम कंज्यूम ना करे। यहाँ पे मैंने पहले इसका पूरा बेस जो है वाइट पेंट से पेंट किया है। इसे मैं 10 टू 15 मिनट्स के लिए ड्राई होने दूंगी, उसके बाद हम इसके ऊपर आगे का वर्क करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से एकदम अच्छे से हमें इसके ऊपर पेंट करना है। आप इसके ऊपर वाइट पेंट के दो कोट भी लगा सकते हैं या फिर सिंगल कोट में भी आपका काम हो जाएगा। वाइट पेंट से मैंने इसे कम्प्लीटली पेंट कर लिया है और इसे मैंने 10 टू 15 मिनट्स के लिए ड्राई होने के लिए भी रख दिया था। अब जो हमारे इंडियन फ्लैग के कलर्स हैं सेफ्रन, वाइट एंड ग्रीन, उनसे हम इस मटकी को सजाएंगे। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले ले लिया है अपना ऑरेंज अक्रेलिक कलर और पतले ब्रश का मैं यूज कर रही हूँ। यहाँ पे हम इस मटकी के एकदम बीचों बीच, ये देखिए, सबसे पहले इस तरीके की एक स्ट्रिप बनाएंगे ऑरेंज कलर में। अगर आप डायरेक्टली ब्रश से ही ब्रश से ही कर पाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, बट अगर आपको ऐसे कंफर्टेबल नहीं रहता है तो पहले पेंसिल से एक स्ट्रिप बना लीजिए, उसके बाद आप उसके ऊपर ब्रश से कलर अप्लाई कीजिए, वो ज़्यादा इजी रहेगा और आपको कुछ ऐसा भी नहीं रहेगा कि स्ट्रिप थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा बना है या कैसे, एकदम परफेक्ट रहेगा वो चीज़। तो ये देखिए इसके आउटलाइनिंग कर ली थी, उसके बाद अंदर अंदर सिंपली यहाँ पे पेंट अप्लाई कर दिया। बड़े इजीली ये हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये हो गया ग्रीन कलर मैंने यहाँ पे पिक कर लिया है। थोड़ा सा बीच में से गैप छोड़ के नीचे की तरफ ग्रीन लगाएंगे। यहाँ पे इस मटकी के एकदम बीचों बीच हम छोटा सा इंडियन फ्लैग बना रहे हैं।
और पतले ब्रश का यूज़ करने का यही बेनिफिट है, लाइक डिटेलिंग टाइप के जो वर्क होते हैं उसमें बड़े इजीली हो जाता है सब कुछ, पतले ब्रश का यूज़ करते हैं तो। अब आउटलाइनिंग हो गई, इसे अंदर से फिल कर दूंगी मैं। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये आइडिया आप लोगों को कैसा लगा और इस Republic day पे अपने लड्डू गोपाल जी के लिए इसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, ये फ्लैग का बेस हो गया है। ये फ्लैग तो हमारा इतना कंप्लीट है। अब इसमें हम अशोक चक्र बनाएंगे, जिसके लिए ब्लू कलर का एक्रेलिक पेंट यहाँ पे हमने पिक कर लिया है। और अशोक चक्र बनाने के लिए यहाँ पे हमें एक बारीक ब्रश की ज़रूरत होगी, तो मैंने एकदम पतला वाला यहाँ पे ब्रश भी पिक कर लिया है। चलिए फिर हम अशोक चक्र बना लेते हैं। सबसे पहले तो ये व्हाइट वाली स्ट्रिप के एकदम बीचों बीच एक राउंड बना लीजिए इस तरीके से। उसके बाद जो अशोक चक्र में स्पोक्स होती हैं वो हम बना लेंगे। एंड फाइनली फ्रेंड्स, ये देखिए हमारा इंडियन फ्लैग बनके तैयार है। अब हम इसके ऊपर और नीचे की तरफ जो है लाइंस देंगे। सबसे पहले मैंने ऑरेंज कलर लिया है और उसकी मदद से यहाँ पे हम इस तरीके से बाउंड्री दे रहे हैं। ये एकदम हमारी मटकी का टॉप का हिस्सा है जिसपे मैं पतले ब्रश का यूज करके एकदम प्रॉपरली लाइन बना रही हूँ। ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से आपको करना है। ये Republic day स्पेशल हम अपने kanhaji के लिए मटकी डेकोरेट कर रहे हैं, जिसे डेकोरेट करना काफ़ी ज़्यादा आसान है और kanhaji के पास आप इसको रख सकते हो Republic day पे डेकोरेशन के पीस के तौर पे, बहुत ही अच्छा लगेगा ये। kanhaji के लिए मैंने बहुत सारे ड्रेसेस के भी वीडियो दिए हैं, आप भी अपने kanhaji के लिए Republic day special dresses design कर सकते हैं उन वीडियो से आइडिया लेकर। मैं उनका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, ज़रूर चेकआउट करिएगा। ये हमने ऑरेंज पेंट की लाइन दे दी। अब ग्रीन पेंट मैंने यहाँ पे पिक किया है और नीचे की तरफ सेम हम यहाँ पे एक स्ट्रिप बना देंगे एकदम प्रॉपरली लेते हुए। ये देखिए कुछ इस तरीके से। एंड फाइनली फ्रेंड्स, हमारे प्यारे से लड्डू गोपाल जी के लिए Republic day स्पेशल माखन मटकी बनके तैयार है। यहाँ पे माखन का लुक देने के लिए मैंने कॉटन इसके अंदर फिल कर दी है और ऊपर ऊपर से भी थोड़ी हमने कॉटन निकाल दी है सो that ये एकदम रियल दिखाई दे। I hope आज का वीडियो देख के आप लोगों को मजा आया होगा। ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल साबित हुआ होगा। मुझे जरूर कमेंट्स में बताएं कि ये आपको कैसा लगा और वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe.